Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो अभी दोपहर का टाइम है, डेढ़ बजने वाले हैं। मैं आ गई हूँ लंच बनाने के लिए। तो मैं थोड़ा सा बाहर का आपको व्यू दिखा रही हूँ। मौसम काफ़ी ठंडा हो रखा है। बहुत दिनों बाद तो दो दिन के लिए थोड़ी थोड़ी धूप निकली थी और आज फिर से बादल लगी हुई है। रात से ही तेज़ वाली हवा चल रही है और हल्की हल्की बारिश हो रही है। हवा चलनी तो अभी बंद हो गई है पर बारिश हो रही है। तो आज लंच में बना रही हूँ राजमा चावल। मैं परसों नाइट में ही राजमा भिगो के रखी थी कि अगले दिन बनाऊंगी दोपहर में राजमा चावल, पर नहीं बना पाई तो आज बना लेती हूँ, नहीं तो ख़राब हो जाएगी। हो गए दो दिन भिगो के रखे हुए। तो थोड़ा सा चावल को ना छौंक देती हूँ, अच्छा लगता है राजमा के साथ छौंका हुआ चावल खाने में। तो थोड़े से लौंग, इलायची और जीरा रखी हूँ, दो चम्मच घी में इसको छौंक रही हूँ। तो चावल छौंक दी हूँ और अब ढक्कन लगा देती हूँ। एक सीटी में तो बन जाती है ये चावल। तो मैं राजमा को आज ना ग्राइंड करके और फिर जैसे ढोकला बनाते हैं उस तरह से मैं बनाने वाली हूँ। तो आधा से ज़्यादा रखी हूँ, बाकी थोड़े से बच गए हैं तो वो मैं आलू के साथ बना लूँगी नाइट में, क्योंकि इतना सारा नहीं बना सकती। तो थोड़े से अदरक रखी हूँ, दो तीन हरी मिर्च रखी हूँ और कुछ लहसुन रख के इसको ग्राइंड की हूँ। आ, पानी की ज़रूरत तो नहीं पड़ती है क्योंकि मैं दो दिन इसको भिगोई थी तो बहुत आसानी से ग्राइंड हो गया, पर थोड़ा सा पानी डाल के भी इसे ग्राइंड कर सकते हैं। तो एक बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर ली हूँ और अब इसमें नमक मिक्स करके और फिर एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। और ये जो मिक्सर जाग में लगा हुआ है राजमा, तो वो मैं ऐसे ही रहने दे रही हूँ। और मसाले के लिए प्याज और लहसुन अदरक डाल के एक पेस्ट तैयार कर लेती हूँ। तो प्लेट में थोड़ा सा तेल लगा ली हूँ ताकि बैटर चिपके नहीं। और मेरे पास ना इससे बड़ी प्लेट है नहीं, तो इसीलिए मैं इतनी छोटे वाले में ही सारा बैटर रख देती हूँ। अगर थोड़ी बड़ी होती प्लेट तो और पतला सा फैला देते। तो इसी में रख देती हूँ। और ये मसाले के लिए मैं प्याज भी पीस ली हूँ। इसे एक कटोरी में निकाल लेती हूँ और जो बच जाएगा लगा हुआ तो उसी में पानी डाल के काम आ जाएगा, सब्जी में निकाल लूँगी। तो थोड़ा सा पानी डाल के इसको रख दी हूँ भाप से पकने के लिए और थाली से ढक देती हूँ अच्छे से।
दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दूँगी। तो पंद्रह मिनट हो गए हैं तो चेक कर लेती हूँ और देख सकते हैं पानी सारा सूख गया था। मैं भूल गई थी इसको रख के, फिर अचानक से याद आया तो भागी भागी आई हूँ। तो देख सकते हैं पानी पूरी तरह से सूख गई और थाली भी थोड़ी सी टेढ़ी हो गई थी। तो उसे निकाली हूँ, ठंडी होने के लिए एक साइड रखती हूँ। और इधर दूसरी कढ़ाई में आधी छोटी चम्मच जीरा रखी हूँ और हींग रखी हूँ तड़के के लिए। जब ये जीरा चटक गई है तो ये जो मसाले हमने तैयार किए थे प्याज लहसुन का, वो रख दी हूँ। तो एक दो मिनट भूनी हूँ और अब बाकी के मसाले रख देती हूँ। तो हल्दी, धनिया, मिर्च, गरम मसाला यही सब रखूँगी और नमक, नमक थोड़ा कम ही रखूँगी क्योंकि राजमा में भी मैं रखी हूँ तो इसके लिए। तो मसाले थोड़ी देर भून ली हूँ और अब इसमें टमाटर रख देती हूँ। तो ये दो बड़े साइज़ के टमाटर हैं, तो मैं मोटे-मोटे ही चॉप की हूँ, ये गल जाएगी इसमें। टमाटर तो जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। तो अब इसको ढक के छोड़ देती हूँ, मसाले भुनते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं ये बैटर भी ठंडी हो गई है, अभी है थोड़ी थोड़ी गर्म है पर आसानी से निकल रही है। तो मैं इसे पीस पीस में काट ली हूँ और अब निकाल लेती हूँ इसे। तो सारे राजमा का जो ढोकला बनाई हूँ वो निकाल ली हूँ। थोड़ा सा प्लेट में चिपक गई थी, वैसे निकल तो गई आसानी से पर हल्का सा लगा हुआ है उसमें। तो ये बड़े-बड़े पीसेस है तो थोड़े छोटे-छोटे पीसेस में काट ली हूँ और अब इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ और मसाले चेक कर लेती हूँ। तो मसाले तो भुन गए हैं अच्छे से, तो अब इसमें पानी रख देती हूँ और बॉयल आने देती हूँ क्योंकि राजमा तो पक गई है तो उसको पकाना तो हमें है नहीं। तो मसाले में पानी रख के और इसे अच्छे से बॉयल आने देती हूँ इसमें। तो मसाला अभी बहुत गाढ़ी है, मैं थोड़ा सा और पानी इसमें रखूँगी क्योंकि जब ये कुक होगी तो और गाढ़ी हो जाएगी। तो आधा गिलास पानी और मैं रख देती हूँ इसमें। तो देख सकते हैं मैं थोड़ा और पानी रख दी थी और बॉयल भी आ गई है इसमें अच्छे से। तो अब जो राजमा के जो ढोकले बनाई हूँ वो इसमें रख देती हूँ और चार या पाँच मिनट तक हमें इसमें और पकाने हैं ताकि मसाले का टेस्ट आ जाए राजमा में। तो सभी ढोकला को रख दी हूँ और चार पाँच मिनट के लिए इसको हम पकने देंगे। तो इसको हल्के हाथों से इसमें मिक्स कर दी हूँ मसाले में। तो पाँच मिनट हो गए हैं और सब्जी बनके रेडी है। देख सकते हैं सब्जी का कलर, और बहुत टेस्टी सब्जी बनी थी। खाने में सच में बहुत टेस्टी लगा था। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह से। तो मैं खाना निकाल लेती हूँ। तो इधर मैं अनु के लिए और अपने लिए दोनों के लिए प्लेट लगा ली हूँ।
देखो यहाँ बारिश में बैठा है और देख पूंछ पूंछ गीली हो रही है, देख ले पानी में जा रहा है। मैं अभी घूम के आया ना, फिर कहाँ जाना है। और मौसम अभी ना इतना ख़राब हो रखा है, अभी साढ़े पाँच बज रही है और मैं अनु को बोली हूँ कि तुम जल्दी से इसको घुमा के ले आओ, नहीं तो ये ज़िद पकड़ लेता है, इसको घूमने जाना ही होता है। बारिश में बैठा है पानी में। टाइगर उठ जाओ बेटा, देखो कब ये गीले हो रहा है ना, देखो उठ जा उठ जा बाबू, ठंड लग जाएगी। और फिर यही पैर जाएगा बिस्तर पर बैठने के लिए। और अनु अभी घुमा के लेके आया है और पैर धुलाने के लिए गया तो उसको गुर्रा रहा था, काटने के लिए दौड़ा, जो मेरा पैर क्यों धुला रहा है। इतना ये ज़िद्दी हो गया। एक तो ठंड है और उसमें इतनी बारिश हो जाती है तो और ठंड बढ़ जाती है, फिर भी इसकी ज़िद कम नहीं होती, बार बार इसको बाहर जाना है। टाइगर उठ जा बेटा, बारिश हो रही है ना, ठंड लग जाएगी। टाइगर नहीं मानेगा ये, बहुत ज़िद्दी। शाम हो गई है, पौने छः बज रहे हैं, देख सकते हैं, हाँ पौने छः हो रहे हैं। तो मैं जा रही हूँ बाल में तेल रखने के लिए, क्योंकि थोड़ी सी ना सर दर्द हो रही है। तेल मसाज करूँगी बालों में और फिर चाय बना के पीऊँगी। तो चाय वाय पी ली हूँ और बाल में अच्छे से तेल लगा ली हूँ, अच्छे से हेयर ऑयलिंग। चलिए मैं अपनी वीडियो की यही एंडिंग करती हूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गई है और मौसम बहुत ख़राब है। तो मैं सोच रही हूँ डिनर भी आज जल्दी ही बना लूँ, क्योंकि एक तो ठंड का मौसम है, जब बारिश होती है ना तो ठंड बढ़ जाती है, तो डिनर अगर थोड़ा जल्दी बना लो तो आप आराम से बैठ सकते हैं रजाई में। तो मैं जाती हूँ डिनर बनाने के लिए। तो अपनी वीडियो की यही एंडिंग करती हूँ, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।